नमस्कार दोस्तों, मैं स्मृति श्रीवास्तव वन इंडिया में आपका स्वागत करती हूँ। इंग्लैंड के खिलाफ तीन मैचों की वनडे की सीरीज से पहले मैच में Team India ने कर्नाटक की तेज गेंदबाज Prasidh Krishna और बड़ौदा की ऑलराउंडर Krunal Pandya को प्लेइंग इलेवन में मौका दिया। ये प्रसिद्ध का पहला इंटरनेशनल मैच है। इन दोनों ने हाल ही में खत्म हुए घरेलू one day tournament Vijay Hazare trophy में अच्छा प्रदर्शन किया था। इसी के आधार पर दोनों को इंग्लैंड के खिलाफ वनडे सीरीज में चुना गया था। क्रुणाल को छोटे भाई Hardik Pandya ने वनडे की डेब्यू कैप सौंपी। बता दें, भारत और इंग्लैंड के बीच खेले जा रहे पहले वनडे मैच में Krunal Pandya और Prasidh Krishna टीम की तरफ से डेब्यू कर रहे हैं। क्रुणाल को भाई Hardik Pandya ने वनडे कैप थमाई, जबकि कृष्णा को हेड कोच रवि शास्त्री ने कैप दी। अपने भाई से कैप मिलने के बाद क्रुणाल भावुक हो गए और उन्होंने कैप को आसमान की तरफ दिखाते हुए अपने पिता को याद किया। उनके पिता हिमांशु पांड्या की मौत इसी साल जनवरी में हुई थी। हार्दिक और क्रुणाल दोनों पिता के बहुत करीब थे। इसी दौरान हार्दिक उनका हौसला बढ़ाते हुए नजर आए। इसी बीच भारत के पूर्व क्रिकेटर Wasim Jaffer ने क्रुणाल की फोटो को शेयर करके एक खास मैसेज लिखा। Wasim Jaffer ने Krunal Pandya की इमोशनल फोटो को शेयर करते हुए लिखा, मेरी आंखों में कुछ है। बता दें कि क्रुणाल के पिता का जनवरी में निधन हो गया था, जिसके बाद हार्दिक और क्रुणाल ने अपने सोशल मीडिया पर इमोशनल पोस्ट शेयर किया था। Krunal Pandya ने घरेलू क्रिकेट में अपने ऑलराउंडर खेल से धूम मचाई थी और पांच मुकाबलों में एक सौ उनतीस दशमलव तीन तीन की लाजवाब औसत से तीन सौ अट्ठासी रन बनाए थे। बल्ले के साथ साथ क्रुणाल गेंद से भी काफ़ी कारगर साबित हुए थे। तो वहीं Prasidh Krishna ने विजय हजारे के सात मैचों में कुल चौदह विकेट झटके थे और वो काफ़ी किफ़ायती भी रहे थे। I P L में भी कृष्णा का प्रदर्शन कोलकाता नाइट राइडर के लिए काफ़ी शानदार रहा था। बता दें, टी ट्वेंटी सीरीज में लगातार खराब फॉर्म से जूझते नजर आए के एल राहुल को पहले वनडे में प्लेइंग इलेवन में जगह दी गई है, जबकि टेस्ट और टी ट्वेंटी में अच्छा प्रदर्शन करने वाले ऋषभ पंत को पहले मुकाबले के लिए टीम में नहीं रखा गया है। फिलहाल के लिए खबरों में इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए वन इंडिया।